लेक्चर के अगले एपिसोड में आप लोगों का स्वागत है। आ, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे the characteristics of ecological succession. बच्चों जो एग्जाम में कई बार प्रश्न आता है बच्चों कि write short note on ecological succession, ठीक है, या कई बार इस तरह से आ जाता है कि डिस्कस ecological succession और प्लांट सक्सेशन इन ब्रीफ, ठीक है। उस सूरत में जो पिछला लेक्चर है वो आप लोगों ने अटेम्प्ट करना है। कई बार एक लंबा प्रश्न आता है बच्चों कि what is ecological succession, discuss characteristics of ecological succession in detail, ठीक है। उस सूरत में आपके ये दो लेक्चर्स कंबाइन करके एक आंसर बनाएगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो जो काफी सारे पॉइंट्स में मैं पिछले लेक्चर में क्लियर कर चुका हूं, इसलिए मैं इस लेक्चर में पॉइंट्स रीड करता रहूंगा, है ना। कुछ स्लाइड्स है जहां पर मुझे समझाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वो पिछले लेक्चर में डिस्कस नहीं हुए हैं, इसलिए मैं एक एक करके स्लाइड रीड करता जाऊंगा, जहां जहां समझाना होगा वहां पर मैं आपको समझाता जाऊंगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। Ecological succession involves change in species size while moving from pioneer seral stage to the, uh, climax seral stage. And what is that change, बच्चों? Species size keeps on increasing while moving from pioneer seral stage to the climax seral stage. ये मैं पिछले जब आपको इमेज बताया वहीं से क्लियर हो गया। जो पहला कम्युनिटी एस्टेब्लिश होता है उसमें जो स्पीशीज इन्वॉल्व होंगे उनका साइज छोटा रहता है, और जो सबसीक्वेंट, अ, सीरल स्टेजेस हैं, ठीक है, उनमें स्पीशीज का साइज इंक्रीज होता जाता है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। ये पहला फैक्ट फाइल है, ये बिल्कुल याद रखना है। Second one is species diversity keeps on increasing while moving from the pioneer community to the, uh, climax community or the climax seral stage, ठीक है। ये भी एक फैक्ट फाइल है। जो पायोनियर कम्युनिटी बनेगा उसमें जो स्पीशीज इन्वॉल्व रहेंगे there are less in number, ठीक है, species diversity is less whereas it is maximum in a, uh, climax seral community और climax seral stage. Now there is a continuous and gradual formation of soil while moving from a pioneer seral stage to climax seral stage. अब इसको सम-, समझने के लिए हमको एक फैक्ट जानना जरूरी है बच्चों, जो ये सॉइल है, तभी मैंने कहा था है ना, धरती जिसके ऊपर, धरती का छोटा सा हिस्सा जिसके ऊपर, आ, प्लांट सक्सेशन होता है, शुरू होता है और प्रोपेगेट होता है। Soil consist of five basic components. What are those? Inorganic component जो कि सबस्ट्रेटम में है ही है, ठीक है। फिर आएगा सॉइल वाटर, सॉइल एयर। वो खुद जानते हैं कि सॉइल वाटर, पानी में वाटर, ये सॉइल में वाटर कब कैसे ऐड होना है, सॉइल में एयर और ऑक्सीजन कैसे ऐड होना है, ठीक है। फिर बात करते हैं एक और component of the organic component of soil, चौथा कंपोनेंट, ठीक है। ऑर्गेनिक कंपोनेंट ऑफ सॉइल वो कैसे मिलेगा बच्चों? जो प्लांट कम्युनिटी है जिसमें बहुत सारे स्पीशीज इन्वॉल्व रहते हैं, वो अमर तो होते नहीं है, वो मरते हैं, ठीक है, मर के धरती पे गिरते हैं। Then these are decomposed by very important component of our ecosystem, that is decomposers. Decomposers और हम उसको बोल सकते हैं सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। इसमें ज्यादातर रूप में फंजाई और बैक्टीरिया इन्वॉल्व रहते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी है एक एसेंशियल कंपोनेंट ऑफ सॉइल, ठीक है। वो क्या काम करते हैं? They add organic portion to the soil, ठीक है। And thus a soil becomes a perfect soil if it has all the five components, ठीक है। And because <coughs> in due course of ecological succession, while moving from pioneer seral stage to climax seral stage, there is continuous uh, death of uh, the individuals of different species or population. Therefore, there is continuous uh, formation of uh, soil because there is continuous addition of the organic component of soil. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, हाँ, इसके साथ ही रिलेटेड एक और पॉइंट है। Therefore there is a continuous increase in organic matter in soil, in soil while moving from lower seral stage to higher seral stage. Why बच्चों? Because the contribution of a, uh, lower seral stage is less as compared to the higher seral stages, क्योंकि जो लोअर सीरियल स्टेजेस में जो इंडिविजुअल्स हैं जब वो मरेंगे, ठीक है, वो छोटे साइज के हैं तो वो कम ऑर्गेनिक मैटर ऐड करेंगे, जबकि हम आगे के ऊपर के सीरियल स्टेजेस की तरफ जाते हैं जहां पर जो प्लांट कम्युनिटीज हैं उनके इंडिविजुअल्स का साइज बड़ा है, जब वो मरते रहेंगे तो कंटिन्यूअसली डिकम्पोज होते रहेंगे और कंटिन्यूअसली ऑर्गेनिक मैटर ऐड करेंगे इंक्रीज्ड मैनर में, ठीक है। समझ में आया मेरे प्यारे बच्चों? Thus there is continuous increase in a amount of organic matter added to soil while moving from lower seral stage to higher seral stage. One more very, very important point that there is continuous increase in energy content. और इसको हम एनर्जी फ्लो इन इकोसिस्टम भी बोलते हैं बच्चों। One of the very important characteristic of the ecosystem, हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। There is a continuous increase in energy content in an ecosystem. Which ecosystem बच्चों? है ना, ओडम 1971 इकोसिस्टम डेवलपमेंट। किसी भी सीरल स्टेज में जो कम्युनिटी डेवलप होता है वो एक यूनिक इकोसिस्टम बनाता है, है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो हर एक इकोसिस्टम में while moving from lower seral stages to higher seral stages there is continuous increase in energy content. अब क्या बोलते हैं, what is the source of energy for our ecosystem? Sun. The solar radiations are harvested by autotrophs, which then, uh, continuously move through different trophic levels, that is passing through consumers of various levels. ठीक है, हमको मालूम है कि ultimate source of energy is sun and the flow of energy in an ecosystem is unidirectional. That starts from herbivore, that starts from autotrophs, then it moves into herbivores and then at different levels of carnivores and finally into decomposers. ठीक है, अब क्या बात है, why there is continuous increase in energy flow? ये हम ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन पढ़ रहे हैं बच्चों, प्लांट सक्सेशन। ठीक है, हालाँकि जो एनिमल सक्सेशन है, है ना, एनिमल सक्सेशन हिटेरोट्रॉफिक सक्सेशन भी बोलते हैं उसको। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, उसका डिटेल हम बाद में डिस्कस करेंगे। उसमें continuous decrease in organic matter होता है, ठीक है, and there is continuous decrease in energy content होता है बच्चों। ठीक है, खैर अभी हम उस पॉइंट को डिस्कस नहीं करेंगे। यहां पर क्या पॉइंट डिस्कस करना बच्चों, there is continuous increase in energy content because although all the autotrophs, all the members of different communities are capable to exploit the solar radiations, solar energy, but the solar energy exploited by the pioneer community is minimum because of their small size, ठीक है, और small in number, there is little diversity, ठीक है। The what I mean to say, the exploitation of solar energy increases while moving from lower, uh, seral stage to higher seral stage. Therefore, there is a continuous increase in energy content. Why, bachcho? Because the members of climax community, they are most efficient, or they exploit the solar energy most efficiently. That is why the members of a <laughs> climax community, they have highest energy content.
ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। Ecological succession involve gradual and continuous replacement of plant community. Why gradual? Because the modification of physical environment is not done in a month or a, a year or a decade. It takes hundreds of years. ठीक है, it takes hundreds and thousands of years for the plant communities to modify the physical environment. As a result, when the physical environment changes, the it remains, it becomes unsuitable for existence of or survival of the existing community. That is why that community is replaced by some another, uh, plant community which is more suited to live or to thrive under that changed physical environment. ठीक है, that is why it takes place gradually and in a continuous fashion. ठीक है, ये डिसकंटिन्यूअस नहीं होगा कि सीधा पायनियर स्टेज से सीधा क्लाइमेक्स स्टेज में जंप कर दिया। ठीक है, हाँ, it occurs in a continuous fashion, but there is a continuous replacement of a plant communities. Ecological succession involves invasion and establishment of different species or population during each seral stage. अब यहां पर मैं थोड़ी देर के लिए फिर से रुकना चाहूंगा मेरे प्यारे बच्चों, विद सम एग्जांपल। हाँ, सबसे पहला कंडीशन क्या है बच्चों ecological succession का, कि एरिया जिस ज्योग्राफिकल रीजन में सक्सेशन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, बेयर है, खाली है। ठीक है, दूसरा क्या होगा कि वहां पर तो कुछ तो आए, ठीक है, कुछ आए वहां पर टिके, खाए पिए मौज करे, है ना, फिर वहीं के निवासी बन के रह जाए। ठीक है, अब वो क्या होते हैं बच्चों, प्लांट्स, है ना, प्लांट्स चल के आते हैं, है ना, कि मैंने फलाना जाना है, मुझे कुल्लू से चंडीगढ़ जाना है, मुझे वहां बसना है। नहीं मेरे प्यारे बच्चों, प्लांट के प्रोपेग्यूल्स आते हैं in the form of either spores और the seeds in case of higher plants. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये हवा की मदद से, किसी और एजेंसी की मदद से आते हैं, खाली जगह के ऊपर, बेरन लैंड के ऊपर, अ, सेटल होते हैं। ठीक है, अब जिन प्रोपेग्यूल्स को फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशन मिला, फेवरेबल फिजिकल फैक्टर्स मिले, वहां पर ये ग्रो करते हैं, बड़े होते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, अपना पॉपुलेशन बढ़ाते हैं और हम इसको बोलते हैं कि परमानेंटली ये एस्टेब्लिश हो गए। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब ध्यान देना है। मान लो <laughs> धरती का कोई हिस्सा है जहाँ पर प्लांट सक्सेशन हो रहा है, वहाँ पर सॉइल का डेप्थ इतना है, ठीक है, इतना सा सॉइल का डेप्थ है, तो उस समय में जो प्लांट प्रोपेग्यूल्स आएँगे या सीड के फॉर्म में मान लो, ठीक है, <laughs> तो वो कैसे प्लांट्स होने चाहिए जिनका रूट सिस्टम लगभग इतना एक लंबा जाए, है ना। कोई ऐसे प्लांट्स जिनका रूट सिस्टम इतना लंबा चला जाए, ये सुटेबल नहीं माने जाएँगे उस समय में, उस इकोसिस्टम में, ठीक है, या उस सीरल स्टेज में एस्टेब्लिश होने के लिए। समझ में आया मेरे प्यारे बच्चों? ऐसा नहीं है कि इन्वेजन <laughs> या माइग्रेशन, बच्चों इन्वेजन का जो पहला स्टेप असल में माइग्रेशन होता है, ठीक है। माइग्रेट हर कोई होते हैं बच्चों, बड़े पौधे के, छोटे पौधे के प्रोपेग्यूल्स, लेकिन वही सर्वाइव कर पाएँगे, वही वहाँ पर एस्टेब्लिश हो पाएँगे जिनका रूट सिस्टम छोटा रहेगा। क्यों? क्योंकि <coughs> उस पर्टिकुलर इकोसिस्टम में जो सॉइल का डेप्थ है वो तो फिक्स्ड है फिलहाल for the time being at the time of migration of those propagules, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो जो छोटे रूट वाले पौधे होंगे वो सूटेबल होंगे as compare to the plants with high long root system, ठीक है। ये बताने का मेरा मेन पर्पस ये था कि ecological succession में क्या होता है बच्चों, <laughs> कोई न्यूड एरिया जब मिलता है तो प्लांट्स के प्रोपेग्यूल्स माइग्रेट होते हैं, ठीक है, माइग्रेट होते हैं, और जिन प्रोपेग्यूल्स को वहाँ पर सुटेबल सबस्ट्रेटम मिलता है, वो सुटेबल सबस्ट्रेटम क्या है अभी मैंने बता दिया एग्जांपल से, ठीक है, वो वहीं पर जर्मिनेट करेंगे, बड़े होंगे, डेवलप होंगे, रिप्रोडक्शन भी करेंगे, ठीक है, <laughs> और अपना संख्या को, अपना पॉपुलेशन साइज को इंक्रीज करेंगे। तो हम उसको बोलते हैं एस्टेब्लिशमेंट एंड एग्रीगेशन, एक और टर्म यूज होता है, ठीक है। तो जो माइग्रेट हुए, एस्टेब्लिश हुए और एग्रीगेट हुए, ये असल में आता है एक कॉमन टर्म इन्वेजन के अंडर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं, इससे ज्यादा यहाँ मैं बताऊँगा नहीं, ठीक है, मुझे लगता है समझ आ गया है मेरे प्यारे बच्चों। एक बार रीड कर लेता हूँ। Ecological succession involves invasion and establishment different species और population during each seral stage, ठीक है। तो इसके लिए हम एक, एक और शब्द भी लिख सकते हैं, डिफरेंट सुटेबल स्पीशीज, सुटेबल, क्योंकि माइग्रेशन तो कोई भी स्पीशीज कर सकता है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट और एग्रीगेशन वही कर सकते हैं जो उस समय में जो पिक्यूलियर एक यूनिक इकोसिस्टम बना है, ठीक है, <coughs> जिसमें सॉइल का डेप्थ भी एक मेजर कंपोनेंट रहता है बच्चों, for their establishment and for their aggregation.
तो वही प्रोपेग्यूल्स, वही स्पीशीज, वही स्पीशीज के प्रोपेग्यूल्स एस्टेब्लिश और एग्रीगेट हो पाएँगे जो सुटेबल रहेंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। Ecological succession involves interaction और competition between individuals of same species and also different species. जब हम, अ, जब प्रोसेसेस ऑफ प्लांट सक्सेशन करेंगे वहाँ पर एक टर्म आएगा बच्चों, को-एक्शन। तो ये वो को-एक्शन होता है, coaction in the form of the interaction और the competition between the individuals of same species which is considered more severe, जिसको हम इंट्रास्पेसिफिक कंपटीशन बोलते हैं। ठीक है, the competition और interaction between the individuals of same species is called intraspecific competition, which is more severe as compared to the interspecific competition or interactions or interaction between the individuals of different species. Why the intraspecific competition is considered more severe, बच्चों? Because their interest is common. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, their interest for food and space is common. That is why competition is severe और fierce. वो खतरनाक लड़ते हैं एक दूसरे से, है ना, खतरनाक तरीके से लड़ते हैं, बहुत बुरी तरह से लड़ते हैं। ठीक है, फिर यहाँ पर फिर मैं एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा, एक छोटा सा बच्चों। ठीक है, ये सबस्ट्रेटम है जहाँ पर ये, आ, इसको मैं बीच में जैसे ड्रा करता हूँ, ये सबस्ट्रेटम है जहाँ पर ecological succession का प्रोसेस चल पड़ा है। ये एक स्पीशीज है, ठीक है, ये इसका रूट सिस्टम है। ठीक है, फिर ये एक से थोड़ा सा एक और बड़ा स्पीशीज है, ये उसका, आ, रूट सिस्टम है बच्चों। ठीक है, अगर दो इंडिविजुअल्स हैं एक ही स्पीशीज के, तो इनका जो रूट सिस्टम के अंदर कंपटीशन होगा for food and space, it is adverse, है ना, it is fierce. क्यों? क्योंकि दे शेयर सेम कैरेक्टर्स, उनका लीफ का, उनका स्टेम का, उनके रूट्स का स्ट्रक्चर भी लगभग बराबर बराबर होगा, बराबर डेप्थ में जाएँगे, तो for availability of inorganic nutrients इनका कंपटीशन खतरनाक होगा बच्चों। ठीक है, जबकि जब हम इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन की बात करते हैं उस सूरत में क्या है बच्चों, इसका रूट सिस्टम जो डीप सीटेड है, तो यहाँ पर ये इस स्पीशीज के साथ ज्यादा कंपीट नहीं करेगा। ठीक है, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा मेरे प्यारे बच्चों? क्योंकि ये कहीं दूर दूर से है, भोजन को ग्रहण कर रहा है। कौन सा भोजन? इनऑर्गेनिक भोजन।
That is why it is considered that a interspecific competition is less severe as compared to intraspecific com- competition. Now, when they compete with each other, they modify the environment or the physical environment. So, ecological succession involves a modification of a physical environment resulted by interaction or the competition between individuals of same species, that is intraspecific competition, and also between individuals of different species, that is interspecific competition. <laughs> ठीक है, what happens when the physical environment is changed? It means that the physical environment becomes more and more unsuitable for the survival of that existing community. ठीक है, that is why it gets replaced in due course of time or in due course of ecological, uh, succession. The changes which are occurring during ecological succession are predictable. ये predict हो सकता है because these are taking place in a gradual manner, not abruptly, and the plant succession is self-going or self-governing or self-governed. ये खुद इनिशिएट होता है और खुद ही ये क्लाइमेक्स स्टेज तक पहुंचता है। ठीक है, जब हम आगे टाइप्स करेंगे बच्चों, कुछ में थोड़ा डिफरेंस है, है ना। एक नेचुरल प्लांट सक्सेशन होता है, एक ecological succession होता है, एक इंड्यूस्ड ecological succession होता है। ठीक है, जहां पर इंड्यूस्ड ecological succession की बात करेंगे वहां पर ये सेल्फ गोइंग शब्द नहीं आएगा। और चूंकि जो ecological succession है उसका बहुत सारा हिस्सा नेचुरली होता है बच्चों, नेचुरल ecological succession होता है, उस सूरत में this is self regulating, self going, self governing. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर खत्म होता है। So see you tomorrow with the next topic which is again on ecological succession. ठीक है, ecological succession के ही अगर अलग से जो आगे के कुछ, अ, टॉपिक्स हैं। ठीक है, तो see you tomorrow, have a nice day, stay safe, keep studying. ठीक है, कीप स्टडीइंग हार्ड। बच्चों, exams are near. Thank you very much my dear students.